आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ सूजी से बनने वाला बहुत ही लाइट विट ब्रेकफास्ट जिसका नाम है रवा अपम रवा अपम की ये रेसिपी बहुत ही इंस्टेंट है और साथ के साथ बहुत ही हेल्दी है स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Food World में रेसिपी की शुरुवात करने से पहले आएए दोस्तों SG Food World को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस रेसिपी आपको जल्द मिल पाएं रवा अपम को बनाने के लिए इंग्रीडियन्स देख लेते हैं दो प्यास बारीक कट की हुए दो मीडियम साइज शिम्ला मिर्च बारीक कट की हुई एक चुथाई बंगो भी ग्रेट कर लेंगे इसको थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा दनिया एक गाजर ग्रेट की हुई दो मीडियम साइज टमाटर बारीक कट की हुए धाई कप सूजी बारीक सूजी भी ले सकते हैं मोटी सूजी भी मैंने यहाँ पे बारीक सूजी लिये दो कप दही मैश किया हुआ एक टेबल स्पून रिफाइन ओल दो टी स्पून नमक आप अपने स्वाद के निफसार कम या जादा कर सकते हैं एक चुथाई टी स्पून इनो मैंने लेमन फ्लेवर वाला इनो लिया हैं आप इसकी जगा बेकिंग सोड़ा भी ले सकते हैं आदा टी स्पून काली मिर्च बारीक पिसी हुई आप चाहें तो कोई और वेजेटेबल भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो जैसे की ब्रोकली, बॉयल मतर, कॉर्ण वेजेटेबल चालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब आड़ करेंगे दीरे-दीरे गर के पानी और साथ ही मिक्स करते जाएंगे इसकी कंसिस्टेंसी जादा पतली नहीं होनी चाहिए जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए मैंने तकरीवन 2 कप पानी डाल दिया इसमें बैटर को 10-15 मिनट के लिए ढखके सेट होने के लिए रख देते हैं ताकि सूजी भी अच्छे से फूल जाए जितनी देर बैटर सेट होता है उतनी देर हम तड़का की त्यारी कर लेते हैं फ्लेम ओन कर लेंगे लेंगे एक तड़का पैन और उसमें आड़ करेंगे 1 टेबल स्पून ओईल हाफ टी स्पून सरसो आड़ करेंगे साथ ही आड़ करेंगे कड़ी पत्ता लीव्स इस तड़के से बैटर में बहुत ही अच्छी खुश्बू आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है फ्लेम को मीडियम रखेंगे तो चलिए बैटर चेक कर लेते हैं बैटर विल्कुल रेड़ी है इसमें आड़ करेंगे 1 चुथाई टी स्पून इनो इनो की जगा आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं वो भी सेम वर्क करता है इसे डालने से सॉफ्ट बनते हैं साथ में बहुत ही फोक के और टेस्ट में बहुत ही अच्छे लगते हैं मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब जो हमने तड़का रेडी किया था वो इसमें आड़ कर देंगे एक बार फिर से बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे कितना बढ़िया लग रहा है यह और इसमें कड़ी पत्ती की बहुत अच्छी खुश्पू आ रही है रव अपम बनाने के लिए एक अपम पैन लेंगे ये मार्केट में इसली आपको मिल जाएगा पैन को ओईल से ग्रीस कर लेंगे ताकि जब अपम सिख जाएं तो असानी से निकल जाएं जो बैटर हमने रेडी किया था वो इसमें फिल करेंगे सिर्फ एक एक चम्मच हर मोल्ड में आपको डालना है इससे जादा नहीं अगर हम बैटर जादा डालेंगे तो अपम फूल कर मोल्ड से बहार आ जाएंगे ऐसे ही बाकी सारे मोल्ड को भी फिल कर लेंगे अपम को थोड़ा कलरफुल करने के लिए कुछ वेजिटेबल्स मैंने अलरड़ी ग्रेट करके रखी हैं वो मैं उपसे स्प्रिंकल करूंगी थाकि ये देखने में और डिलिश्यस लगें अब अपम पैन को हम फ्लेम पर रखेंगे लिट से कवर कर देंगे और चार से पांच मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे पाश मिनट बाद चेक कर लेते हैं अब अपम पैन के साथ ये एक वोडन स्टिक आती है पलटने के लिए अगर आपके पास नहीं है तो आप स्पून भी यूज़ कर सकते हैं अब ये सारे अपम को पलट देंगे देखे जितना मोल्ड का साइस था मैंने बैटर उतना ही लिया है तो आपम बिल्कुल एक्रिट बने हैं अच्छे सिख भी रहे हैं वापस से इसको लिट से कवर कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए लोग फ्लेम पर पकाएंगे तीन से चार मिनट के बाद हम देखेंगे बिल्कुल एक्रिट रेडी है बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं यह अपम यह इंस्टेंस सूजी आपम बनाना बहुत ही असान है और इतने डिलिशिस हैं कि आप खाते खाते ठक जाएंगे पर मन नहीं भरेगा इस रेसिपी को शेयर जरूर करें अपने फ्रेंडस और फैमली के साथ मिलूंगी ऐसी ही और मज़िदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई टेक केर डोंट फॉगेट तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब